Welcome back to E learning with Heena ma'am channel. इससे पहले हम आपको बता दें कि आज हम 2013 का पीजीटी के एग्जाम को सॉल्व करेंगे। उससे पहले हमने 2003, 2004 और 2005 और आपका 2006 और 2009 का पीजीटी का एग्जाम सॉल्व कर चुके हैं। उनकी जो पीडीएफ यानी उनकी जो पीडीएफ है वो telegram channel पर है और उनकी जो वीडियो की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दी जाएगी। तो अगर आपने अब तक ना देखे हों वो पेपर तो देख लीजिए, क्योंकि इसमें से आपका पंद्रह प्रतिशत हर बार रिपीटेशन हो रहा है। यानी अगर आपको 10 से 5 क्वेश्चन भी आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से मिल जाते हैं तो आपको पता है एक नंबर से भी सिलेक्शन रुकता है और होता है। तो यहाँ पर इसकी अहमियत समझते हुए आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होगा उसमें हम लिंक प्रोवाइड करा देंगे, तो हर पेपर को देखिए क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रहा ये सवाल कि ये होगा कि नहीं होगा आपका एलटी, तो आपको बता दें कि एलटी की जो वैकेंसी है उसे कोई रोक नहीं सकता, चाहे आपका चुनाव आ जाए चाहे कुछ भी आ जाए, पर ये जो वैकेंसी है वो 2022 में होगी ही होगी। यानी इसका जो एग्जाम है 2022 में हो जाएगा, 22 के एंड तक आपको ज्वाइनिंग मिल जाएगी। तो इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी क्या होगी कि अभी अभी से आप तैयारी करें, क्योंकि जो विद्यार्थी अभी से तैयारी करेंगे सफलता भी वही अर्जित कर पाएंगे। रेस में तो सभी दौड़ेंगे, पर रेस किसके नाम होगी ये कहना तभी पता पड़ता है जब क्या हो कि रेसर पहले से अभ्यास करें। तो आप क्या करें कि अब जो पेपर कराए जा रहे हैं पीजीटी के, उसके बाद हम टीजीटी के भी कराएंगे, क्योंकि ये क्या है एलटी क्या है आपका टीजीटी पीजीटी दोनों का बेस है और आपका यूजीसी नेट को भी टच करेगा, क्योंकि ये एलटी का एग्जाम आयोग का है, इसमें जीएस के पार्ट का भी हम, हम क्या करेंगे एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन देना चालू कर देंगे, जिससे कि क्या हो आपकी प्रैक्टिस हो सके। ठीक है, अब तक तो आपने सबने पढ़ा ही है, केवल और केवल अब प्रैक्टिस बाकी है, प्रैक्टिस हो सके जीएस की उस पर। और Home Science का क्या करेंगे उसको सब्जेक्ट को भी लेकर चलेंगे। वैसे तो आप सभी कहीं ना कहीं लिंक होंगे किसी ना किसी माध्यम से सब्जेक्ट से। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और उसी मोटिवेशन कोड के साथ, क्योंकि हारा वही है जो लड़ा नहीं है। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखिए, पर्यावरण संरक्षण एक्ट किस वर्ष पारित हुआ? तो, तो इस एक्ट की बात करें तो ये पारित हुआ है आपका 1986 में। ठीक है, पर्यावरण संरक्षण एक्ट कब पारित हुआ है? तो आपका जो पारित हुआ है ये हुआ आपका 1986 में। आपको यहाँ एक और बात याद रखनी है, जब बात आती है 1986 की तो यहाँ हमारी क्या होता है सेकंड एजुकेशन पॉलिसी, यानी आपको याद रखना है कि 2020 से पहले अगर कोई पॉलिसी है तो वो हमारी 1986 की पॉलिसी। ठीक है, इससे पहले अगर पॉलिसी की बात करें तो वो हमारी हो जाती है 68 की पॉलिसी। ठीक है, 68 के बाद पॉलिसी बनी 86 और 86 के बाद सीधे पॉलिसी डिजाइन होती है 2020 में। ठीक है, तो यहाँ पॉलिसी का डिजाइन होने का कोई भी निश्चित वर्ष नहीं है। तो यहाँ पे जो छियासी की पॉलिसी है उसके बाद न्यू पॉलिसी कब आई है तो वो 2020 में आई है। उससे पहले पॉलिसी कब थी तो याद रखिएगा 1968 की पॉलिसी थी।
एजुकेशन पॉलिसी, क्योंकि ये बहुत छोटे टर्म है या छोटे टॉपिक हैं, बट आपका क्या है कि जीएस का भी पार्ट इसमें इंक्लूड है और दूसरा ये एजुकेशन से फील्ड से है एजुकेशन पॉलिसी, तो आपको ये इतना पता होना चाहिए अगर आप टीचर के फील्ड में हैं तो। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करने से ज्ञान की स्मृति सबसे अधिक प्रभावशाली होती है? तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि ज्ञान की स्मृति को बताना है। तो आपको पता है व्यवहारिक अनुभव, लर्निंग बाय डूइंग, ठीक है। एनसीएफ 2005 क्या कहता है आपका? एनसीएफ 2005 कहता है लर्निंग बाय डूइंग। तो वो इसीलिए कहता है कि जब आप करके सीखते हैं तो अधिक सीख पाते हैं। और एन सी एफ दो हज़ार पाँच इसी की वकालत भी करता है कि बच्चों को कैसे सिखाया जाए, रट रटा के नहीं, किताबों को पढ़ा के नहीं, लर्निंग बाय डूइंग के माध्यम से हर चीज़ उसको सिखाई जाए। सेल्फ हेल्प पिक्चर में आते हैं तो आपको यहाँ पे है आता है, क्या आते हैं तो वो आते हैं हमारे प्ला, प्लास्टिक एवं चुटपुट, इनको शामिल किया जाता है। सामुदायिक विकास कार्यक्रम आरंभ हुआ था, बहुत बार रिपीटेड हुआ है Home Science में, ये यानी जब भी एग्जाम हुआ है Home Science में, एग्जाम में टीजीटी या पीजीटी उनमें से एक में आना इसका कंपलसरी हो जाता है। तो याद रखिएगा गांधी जी के जन्मदिन पर 2 अक्टूबर 1952 में। किस अवस्था में अत्यधिक प्रोटीन की आवश्यकता होती है? तो जब क्या होगा कि शरीर में क्या हो, टूट फूट और डिमांड बढ़ती है तो प्रोटीन की आवश्यकता अधिक होती है, या फिर शरीर में कब भी प्रोटीन की अत्यधिक आवश्यकता होती है जब कोई नए जीव की उत्पत्ति होती है। तो गर्भावस्था एवं धात्री अवस्था में क्या होगा, यहाँ पे अत्यधिक प्रोटीन की आवश्यकता होगी। आपको बता दें कि आपका आरडीसी का जो चार्ट है वो telegram channel पर पड़ा हुआ है, तो आप जाके क्या करें, telegram channel से आरडीसी का चार्ट निकाल लें। जब भी आप कहेंगे कमेंट बॉक्स में तो हम आरडी चार्ट को भी समझा देंगे। वैसे तो आपको PDF प्रोवाइड करा दी गई है telegram channel पर। भारत सरकार द्वारा जवाहर योज-, रोजगार योजना आरंभ की गई थी, तो आपको बताना है कब आरंभ की गई थी। तो जवाहर रोजगार योजना की बात करें तो ये हमारा सन जो हो जाती है इसकी वो हो जाती है आपकी 1989, उन्नीस सौ नवासी में ये योजना शुरू की गई थी। इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य था वो ये था कि क्या है यहाँ पे 30% क्या था कि महिलाओं के लिए आरक्षण प्रदान किया गया था रोजगार में। नेक्स्ट चलते हैं, आपको बता दें कि जो पीजीटी का एग्जाम होता है उसमें साइंस का क्या होता है, 50 क्वेश्चन आपको साइंस के मिल जाएंगे, जिसमें से ह्यूमन साइंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। 120 क्वेश्चनों में 50 क्वेश्चन जब साइंस के हैं तो जनरली आपको जो सीट दिलाने वाला सब्जेक्ट हो जाएगा वो साइंस हो जाएगा। तो जब हम Home Science को टच करेंगे या पढ़ेंगे तभी हम क्या करेंगे, ह्यूमन साइंस यानी Home Science वाली साइंस को देखेंगे। मिलावट निरोधक अधिनियम कब लागू हुआ? तो आपका जो मिलावट है ये कब लागू हुआ? तो ये हमारा एक जून 1955 को। बावन को क्या आया? याद रखिएगा सामुदायिक विकास। पचपन को क्या आ गया? मिलावट विरोध अधिनियम या कानून एक्ट। एंटीबॉडीज किसके विरुद्ध लड़ते हैं? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये किसके विरुद्ध लड़ते हैं? तो ये संक्रमण के विरुद्ध लड़ते हैं एंटीबॉडीज। मानव व्यवहार में प्रेरणा तत्व है, तो यहाँ पे मानव व्यवहार में किससे प्रेरणा है? तो उपयुक्त सभी से, यानी स्तर, मूल्य और लक्ष्य सभी से प्रेरित होता है। पेशियों में थकावट किसके जमा हो जाने से होती है? तो हमारी जो पेशियाँ हैं वो लैक्टिक एसिड होता है, जो लैक्टिक एसिड है इसकी जमा हो जाने के कारण थकावट महसूस करती हैं। मनुष्य में आपका रेक्टम एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है, तो आपका जो रेक्टम है वो बताना है कि किससे संबंधित है, तो यहाँ पे याद रखिएगा किससे संबंधित है, तो वो हमारा है पाचन तंत्र से संबंधित है। आपका है कटलरी के अंतर्गत आते हैं, तो आपका जो कटलरी यानी कांटे वाले, याद रखिएगा कटलरी का मतलब हो गया कांटे वाले, चक्कू, कांटे और चम्मच, ये सभी कटलरी के अंतर्गत आते हैं। निम्न में से कौन मानवीय साधन नहीं है? ये हर बार पूछा जाता है, इस बार भी पूछा गया था। तो मानवीय साधन वो होते हैं जिनमें क्या हो, ऐसे साधन होते हैं जो प्रत्यक्ष रूप से मानव से संबंधित होते हैं, ठीक है। तो ये प्रत्यक्ष रूप से मानव से संबंधित नहीं है धन, तो ये क्या हो गया आपका अमानवीय साधन हो गया, क्योंकि ये डायरेक्ट रूप से मानव से संबंधित नहीं है। शक्ति, ज्ञान, रुचि। नेक्स्ट चलते हैं कठपुतली एक आपका है, तो यहाँ पे बताना है कि कठपुतली क्या है। तो आपका जो कठपुतली है, जब भी मैंने सॉल्व कराया तभी कहा है कि ये क्या है, दृश्य भी है, श्रव्य भी है, क्योंकि इसमें एक डॉल दिखाई जाती है, उसको डॉल को इस तरह धागों से पकड़ लिया जाता है और आपका ये क्या हो गया श्रव्य दृश्य। और श्रव्य कैसे हो गया कि जो इनके इनको धागों से पकड़े रहता है ऊपर को, वो क्या करता है, कोई ना कोई स्टोरी सुनाता है जिन्हें इन डॉलों से प्ले करवाता है। तो द्रव्य श्रव्य साधन कौन है? कठपुतली। सिर के लिए सामान्यतः पट्टी बांधी जाती है, तो आपका जो सिर के लिए है पट्टी वो हमारे साथ तिकोनी बांधी जाती है, अभी भी आया था। ताने और बाने के धागे रंगे जाते हैं, तो आपको बताना है कि किससे रंगे जाते हैं, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट चलिए, निम्न में से कौन, निम्न में से कौन से कारक आहार नियोजन को प्रभावित करते हैं? तो जो आहार है उसको, उसके नियोजन को कौन प्रभावित करता है? तो आयु, शारीरिक आवश्यकता और व्यवसाय सभी प्रभावित करते हैं। फल और सब्जियां अच्छे स्रोत हैं, तो आपको बताना है कि राइट आंसर इसका क्या है, तो वो हमारा है विटामिन, विटामिन के के, क्योंकि फल और सब्जियां इन्हीं इसी के अच्छे स्रोत हैं। आपका है ग्लेजिंग दी जाती है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है यहाँ पे गोंद और स्टार्च से।
नेक्स्ट चलते हैं language and thought of child किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस पुस्तक की बात करें तो ये हमारी लिखी गई है प्याजे के प्याजे के मतलब प्याजे ने लिखी है, जीन प्याजे ने ये पुस्तक लिखी है। इससे भी ज़्यादा इनकी एक पुस्तक फेमस है, वो हमारा ओरिजिन ओरिजेंटन ऑफ द आपका इंटेलिजेंस इन चाइल्ड, इसको भी याद रखिएगा। काफ़ी इन्होंने चार या पांच पुस्तकें लिखी हैं जो काफ़ी अहम है। आपका है मार्थंडम योजना आरंभ की गई है तो किसके द्वारा है? तो वो हमारा डॉक्टर स्पेंसर हैच के द्वारा। काफ़ी इम्पोर्टेंट है तो ध्यान रखिएगा। अगर इस योजना को यहाँ पूछा गया किसके द्वारा तो हो सकता है इसकी सन आ जाए तो 1928 ईस्वी, ठीक है, याद रखिएगा 1928 ईस्वी में ये योजना यो, लॉन्च की गई है। ग्राम उद्यान की एक अराजकीय योजना है। ग्राम उद्यान की ये क्या है? अराजकीय योजना है, इसलिए M by M C A के नाम से इसे जाना जाता है। नवजात शिशु के संवेग है तो नवजात शिशु के जो संवेग हैं, इससे पहले भी हम किसी में पढ़ चुके हैं कि नवजात शिशु में संवेग नहीं पाए जाते। तो नवजात शिशु में क्या क्या संवेग होते हैं? तो वो भय, क्रोध और प्रेम, ये नवजात शिशु में संबंध संवेग देखने को मिलते हैं। भय पाँच साल में, क्रोध तीन माह में तथा प्रेम उसको दस साल में क्या होता है? उत्पन्न होता है। तो आपका जो राइट आंसर बनेगा वो क्या बनेगा यहाँ पे? आ, जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा हमारा बी। गृह व्यवस्था एक बांध के समान है जिसके द्वारा संसाधनों को नियमित किया जाता है, किसने कहा है? तो आपकी जो गृह व्यवस्था है वो हमारी है राजमल पी देवदास। रक्त किस प्रकार का ऊतक है? तो आपका जो हमारी बॉडी में रक्त बहता है वो संयोजी ऊतक कहा जाता है। और इसका कितना रक्त होता है लगभग, तो याद रखिएगा पाँच लीटर लगभग होता है। रक्त शर्करा में का स्तर और ऑक्सीजन नियंत्रण होता है तो आपका किससे होता है? तो वो हमारा है एड्रिनल ग्रंथि द्वारा, ठीक है, शर्करा का स्तर तथा ऑक्सीजन नियंत्रण। निम्नलिखित में से कौन सी हाथ छपाई तकनीकी नहीं है? तो जो हाथ से न छप सके वो हमारी क्या है? डुप्लेक्स छपाई है। निम्नलिखित में से किसको हाथ छपाई तकनीकी नहीं है, यानी हाथ के द्वारा छापा नहीं जा सकता, तो वो हमारी है डुप्लेक्स छपाई, इसको हाथ के द्वारा छापा नहीं जा सकता।
नेक्स्ट चलते हैं। कोशिका की खोज किसने की है? तो वो हमारा है रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की है। ठीक है, रॉबर्ट हुक की बात करें तो इन्होंने कोशिका की खोज कब की है? तो सोलह सौ आपका सिक्सटीन सिक्सटी फाइव में, यानी सोलह सौ आपका पैंसठ पैंसठ में इन्होंने खोज की है। और आपकी यहाँ पे अगर बात की जाए कि सिद्धांत कोशिका का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है, क्योंकि हो सकता है कोशिका की खोज बहुत बार आ चुका है, तो आप याद रखिएगा स्लाइडेन ने। ठीक है, कोशिका का सिद्धांत किसने दिया है? स्लाइडेन ने दिया है। चलन तंत्र है तो आपका राइट आंसर रहेगा वो हमारा है कंकाल तंत्र, क्योंकि इसी पर ही हम पूरा चलते हैं, ये हमारा स्टैंड की तरह है, बॉडी स्टैंड। वार्डरोब शब्द दर्शाता है तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा क्या है? कपड़ों का संग्रह। आपका टाइफाइड रोग का कारण है तो आपका जो नेक्स्ट वो है आंसर वो है हमारा Salmonella typhi, Salmonella typhi. Next चलते हैं। आपका टिबिया प्रमुख हड्डी है तो आपको याद रखना है टिबिया क्या है? पैर की हड्डी है। अगर बात करें पैर की सबसे या शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है तो याद रखिएगा फीमर है। और निचले भाग में दो लंबी अस्थियाँ, वो अस्थियाँ टिबिया और आपका याद रखिएगा एक और है, हो सकता है टिबिया आ चुकी है तो इसे पूछ लें आपका वो हमारा फिबुला। ठीक है, ये एक ही जगह पाई जाती हैं तो इसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा अगर पूछा जाए कि फिबुला प्रमुख हड्डी है तो याद रखिएगा पैर की। अधिगम और कल्पना है तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा मानसिक प्रक्रिया। महिला लिंग हार्मोन्स है तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा आपका एस्ट्रोजन। वसा में घुलनशील विटामिन है तो आपका जो राइट आंसर है वो यहाँ पे रहेगा, राइट आंसर जो यहाँ पे रहेगा आपका वो रहेगा ए डी ई के। ठीक है, इसमें पूछा गया है वसा में घुलनशील विटामिन है तो आपकी ए डी ई के जो विटामिन है वो वसा में घुलनशील है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम आप यहाँ पे बताएँगे कि हमने कल वाले प्रैक्टिस सेट में कराया था, यानी कल वाले क्वेश्चन में कराया था कि जल में घुलनशील विटामिन, क्योंकि वसा में पूछे गए हैं, जल में घुलनशील दो हज़ार छः के में पूछे गए थे, तो आप हमें बताएँगे निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम आमाशय में उपस्थित रहता है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा इनमें से सभी, ठीक है, सारे एंजाइम अमाशय में उपस्थित रहते हैं। आपका पेप्सिन हुआ, रेनिन हुआ, लाइपेज हुआ, यानी पेरेला, पेरेला याद रखने की ट्रिक हो जाएगी आपकी पेरेला, ठीक है। पेरेला कहाँ पाया जाता है? ये अमाशय में पाया जाता है। पे से पेप्सिन, ले से रे, रेनिन और रा से लाइपेज। एक स्वस्थ मानव में सांस लेने की औसत क्रिया डॉट डॉट बार मिनट है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा कि कितनी मिनट है स्वस्थ के मानव में। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका अभी आया था ये बारह से सोलह। विटामिन सी की कमी से हो जाता है तो आपका स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से हो जाता है। एनीमिया क्या है आपका? आयरन की कमी से हो जाता है। बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से हो जाता है। मरास्मस की बात करें तो प्रोटीन की कमी से हो जाता है मेरास्मस। नेक्स्ट चलते हैं आपका किसके कारण रुधिर लाल दिखाई देता है? तो आपका हीमोग्लोबिन के कारण रुधिर का रंग लाल दिखाई देता है। नेक्स्ट चलते हैं, मानव शरीर में कितनी पसलियां होती हैं? तो जो मानव शरीर है उसकी पसलियों की बात की जाए तो उसमें चौबीस पसलियां होती हैं। ये क्या है? ये बच्चे के दोनों तरफ बारह बारह पसलियां होती हैं, यानी जो आपका सीना है वो इस तरह के डिजाइन हुआ होता है इस तरह से, तो इसमें बारह और इसमें बारह होती हैं। और ये अर्धचंद्राकार होते हुए पीछे के मेरुदंड से जुड़ी होती हैं। नेक्स्ट चलते हैं, बिना सुकड़न वाला पस्त तैयार किया जाता है। तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है यहाँ पे आपका है सैनफोराइजिंग के द्वारा। सर्वाधिक असुरक्षित चेक होता है तो आपका जो राइट आंसर बनेगा वो हमारा यहाँ पे बियरर चेक, ये सर्वाधिक सुरक्षित चेक है। हड्डी में कौन सा लवण सबसे अधिक होता है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा है कैल्शियम फास्फेट। आपका है कुइंग और बलबलाना बाणी किसकी अवस्था है? तो आपका यहाँ पे राइट आंसर जो रहेगा वो हमारा रहेगा मध्य अवस्था है। एम एम आर दर्शाता है तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है यहाँ पे आपका है मिली, आपका मिलीलस पंपस और आपका रुबेला, इन तीनों को ही दर्शाता है एम एम आर। ये क्या है कि ये तीनों रोगों से बचाव के लिए एम एम आर टीका लगवाया जाता है।
नेक्स्ट चलते ओ रुधिर वर्ग के व्यक्ति सर्वदाता होते हैं क्योंकि कोई उनमें एंटीजन नहीं होता है। ये सर्वदाता होते हैं यानी यूनिवर्सल डोनर होते हैं। और जो अब सर्व वो सर्वग्राही कौन सा होता है तो वो हमारा ए बी होता है। ये सर्वग्राही यानी सबसे ले सकते हैं। ग्रीन हाउस गैस में उपस्थित होती है तो आपको यहाँ पे राइट आंसर बताना है और बहुत बार पूछा गया है तो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन, ये क्या है? ग्रीन हाउस गैस में उपस्थित होती हैं, याद रखिएगा मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ पे देखें कि ग्रीन हाउस में सर्वाधिक उत्सर्जन carbon dioxide, methane, nitrous oxide और आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन तथा बाष्प आदि रहते हैं। नेक्स्ट चलते हैं। आपका है सी पी सी बी दर्शाता है तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, यानी सेंट्रल पॉल्यूशन आपका है कंट्रोल बोर्ड। इसकी स्थापना की बात की जाए, क्योंकि हो सकता है इसकी स्थापना आ जाए तो वो हमारा रह जाएगा यहाँ पे 1974। ये क्या कराता है कि जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है, इसको भी याद रखिए, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम बहुत पूछा जाता है। तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब आया है तो याद रखिएगा 1986, जो सबसे पहले क्वेश्चन में बताया गया था। इसी में एजुकेशन पॉलिसी भी है, 1986 की एजुकेशन पॉलिसी। इसी में प्रावधान के अंतर्गत पर्यावरण मंत्रालय को तकनीकी सेवा उपलब्ध कराता है। कौन कराता है आपका? सी C P C B. Next चलते हैं। सी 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 का मतलब हो गया सेंट्रल आपका है पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, ठीक है, याद रखिएगा। इसकी स्थापना कब हुई है? 1974। नेक्स्ट चलते हैं। पोलियो की दवा के आविष्कारक हैं, तो आइए क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है और आ भी सकता है। तो जोना जोनास सालक, ये क्या है? सालक जी पोलियो के दवा के आविष्कारक हैं। भारत पोलियो मुक्त हो चुका है। इस दवा का नाम क्या है पोलियो की का? तो याद रखना डी पी टी, ठीक है, डी डॉट पी डॉट और टी डॉट, इस दवा का नाम है डी पी टी। नेक्स्ट चलते हैं। मानव नेत्र किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं वह है, तो हमारा प्रतिबिंब किस पर बनता है? तो याद रखना दृष्टि पटल पर हमारा प्रतिबिंब बनता है। समेकित बाल विकास सेवा का मुख्य उद्देश्य है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा जीरो से छह वर्ष तक बच्चों को आहार व पोषण में सुधार लाना।
कम खर्च में भोज्य संरक्षण सिखाने के लिए सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है? तो यानी कम खर्चा पड़े और भोजन भी सीख जाए तो ये आपको बताना है कि सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है, तो वो हमारी है यहाँ पे प्रदर्शन विधि। फ्रूट प्रोडक्ट ऑर्डर रोकथाम कराता है तो वो कराता है हमारा जो राइट आंसर है इसमें वो हमारा है यहाँ पे मिलावट की। और अगर बात करें कि ये कब बना आपका एक्ट, तो ये बना है एक जून, आपका एक जून याद रखिएगा क्योंकि बहुत ऐसी चीज़ें पूछी जाती हैं, तो एक जून नाइन उन्नीस सौ पचपन में खाद्य सुरक्षा अधिनियम लागू किया गया, इसी में है जिसे फूड प्रोडक्ट ऑर्डर कहा जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, श्वसन दर की किस समय सबसे कम होती है? तो जब श्वसन दर सबसे कम किस समय होती है तो वो हमारे सोते समय सबसे कम होती है। आपका लेफ्टिनेंट कर्नल एल्बर्ट ने योजना आरंभ की थी, तो आपकी किस कौन सी योजना आरंभ की थी? तो वो हमारा इटावा अग्रगामी योजना आरंभ की थी। इटावा अग्रगामी योजना की बात करें तो ये उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में कब आरंभ की गई है? नाइनटीन आपका फोर्टी एट, नाइनटीन आपका और ये हमारा फोर्टी एट, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र और अड़तालीस में ये योजना आपकी क्या हो गई, आरंभ हो गई, याद रखिएगा इटावा में जो उत्तर प्रदेश के में है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, आपका काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें, लीगामेंट इस भी बार आया था, लीगामेंट जोड़ता है, तो लीगामेंट क्या जोड़ता है तो याद रखिएगा ये इस बार के पीजीटी में भी पूछा गया है, तो हड्डी को पेशी से, ठीक है, हड्डी को पेशी से जोड़ता है लीगामेंट। यहाँ आपके समझ में अच्छा आएगा, बॉन्ड टू मसल्स को जोड़ता है लीगामेंट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, प्रांग के अनुसार सबसे गर्म रंग है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा गर्म रंग पूछा गया है, ये अब की बार भी नारंगी था उसमें, तो याद रखिएगा यहाँ पे गर्म रंग की बात हो रही है तो लाल और नारंगी दोनों ही गर्म रंग हैं। अगर बात करें प्राग नामक विद्वान ने क्या दिया था, ने सेट दिया था, आ, आपका है आलिव एवं सिरटन रंग को तृतीय रंग बताया है तथा उन्होंने लाल एवं नारंगी को सबसे गर्म रंग बताया है, इसीलिए इसको प्राग बोलते हैं क्योंकि प्राग नामक वैज्ञानिकों ने दिया है। प्राकृतिक रेशा है, तो आपका जो प्राकृतिक रेशा है वो हमारा एस्बेस्टस एकमात्र खनिज रेशा है जिससे क्या होता है वस्त्रों का निर्माण किया जाता है। और इसके जो वस्त्र बनाए होते हैं वो कैसे होते हैं, वो वस्त्र आग नहीं पकड़ते, तो जो आग बुझाने वाले सैनिक होते हैं उनके लिए इसी का आपका एस्बेस्टस का प्रदान बनाया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न में से कौन सा एंजाइम कैल्शियम की उपस्थिति में दूध की केसीन प्रोटीन पर क्रिया करके उसे दही में परिवर्तित कर देता है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा आपका रेनिन। पैर की उंगलियों को पंख के समान फैलाना है तो आपका जो पैर की जो उंगलियाँ हैं उन्हें पंख के समान कौन फैला सकता है? तो वो हमारी है यहाँ पे सहज क्रिया, क्योंकि हम आराम से कर सकते हैं, लेटे हुए आप कभी भी करना तो इस तरह से आपकी उंगलियाँ फैल जाती हैं पंखे के समान। मानव शरीर में अनिवार्य अमीनो अम्ल की संख्या होती है तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारे अमीनो अम्ल की संख्या है दस। अगर प्रकृति की बात की जाए तो प्रकृति में क्या होगा, बीस से बाईस प्रकार के अमीनो अम्ल पाए जाते हैं। वही खाता एक है तो आपका जो राइट आंसर है वो है मूल रेखा पुस्तिका। कौन सी नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किसे जीवित भेड़ से उतारा काटा जाता है? तो आपको याद रखना है कि जीवित भेड़ से किसे उतारा जाता है, तो आपका है आपका है फ्लिस। ठीक है, फ्लिस को क्या करा जाता है, फ्लिस से गर्म वस्त्रों का निर्माण किया जाता है। फ्लिस को जीवित भेड़ से उतारा और काटा जाता है। यहाँ पे ऊन ना देकर क्या दे दिया है, फ्लिस। नेक्स्ट चलते हैं। गृह प्रबंधन है तो आपका जो है वो क्या है, उद्देश्यों की पूर्ति के लिए संसाधनों का प्रबंधन। निम्नलिखित में से किसे कोशिका का सुसाइड बैग के नाम से जाना जाता है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है लाइसोसोम को कोशिका का सुसाइड बैग जानते हैं। राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहाँ स्थित है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है हैदराबाद में स्थित है। कला के तत्व निम्न हैं, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा रेखा, रंग और सतह और कानून। रेखा, रंग, सतह और नमूना, ये सभी क्या है, कला के तत्व हैं। हर बार कला से क्वेश्चन आता है। तो कला के मुख्य तत्व कितने हैं, छह, जिनमें रेखा, रंग, रूप, अंतराल, पोत। याद रखिएगा कौन कौन से हैं जो इसमें नहीं दिए गए उन्हें देख लेते हैं। वो हमारा अंतराल, अंतराल, अंतराल के बाद पोत और पोत से पहले तान, ठीक है, तान। इस तरह इन्हीं छह तत्वों की सहायता से चित्रकार चित्रों की रचना करता है। नेक्स्ट चलते हैं आपका, आपका है मोरीवाना एक तरीका है, तो आपका या, याद रखिएगा ये अभी भी कराया था, हर बार पेपर में रिपीट होता है। तो पुष्प सज्जा का, कहाँ की पुष्प सज्जा का, का तो जापानी पुष्प सज्जा का। सो कौन होता है इसमें, हाँ, अगर सो शब्द पूछा जाए जापानी पुष्प सज्जा में तो सो होता है मनुष्य, और आपका हाँ, सो होता है इसमें मनुष्य। नेक्स्ट चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन आकार का प्रकार नहीं है? तो आपको बताना है कि इसमें आकार का प्रकार कौन नहीं है, तो वो है छिद्र युक्त। प्रोटीन का अंतिम उत्पाद है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा अमीनो एसिड।
आपका है पर परकिंजे के तंतु होते हैं तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा हृदय में। तीव्रता दर्शाता है तो आपका तीव्रता क्या दर्शाता है तो वो हमारा है चमकीलापन एवं धुंधलापन। एक नाटी महिला को निम्न प्रकार के वस्त्र पहनने चाहिए, ये हर बार आता है, नाटी है तो कभी लंबा कभी लंबाई है तो नाटी। तो यहाँ पे क्या है कि नाटी है तो उन्हें खड़ी रेखा वाले पहनने चाहिए, उससे क्या होगा कि उनकी लंबाई बढ़ जाएगी इस तरह की रेखा वाले। अगर कोई बड़ी महिला है जिसकी लंबाई अधिक है तो उसको कैसे ऐसी यानी इस तरह के आड़ी रेखा वाले वस्त्र पहनने चाहिए जो इस तरह से रेखाएँ हों। नेक्स्ट चलते हैं निम्नलिखित में से कौन सी दोहरी नोक वाली डाट है तो आपका राइट आंसर रहेगा वो हमारा है आपका आपका है फिलांज। क्या है? दोहरी नोट वाली डाट है। इनमें से कौन बड़ी आंत का अंग नहीं है तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है इलियम। ये बड़ी आंत का अंग नहीं है, ये इस बार भी आया था आपके टीजीटी में। तो आपका सीकम और कोलन क्या है? बड़ी आंत का अंग है। इलियम की बात करें तो ये क्या है? ये बल छोटी आंत का अंतिम सिरा है। याद रखिएगा, इलियम की बात करें तो ये क्या है? ये छोटी आंत का अंतिम सिरा है। कौन सा लक्ष्य का प्रकार नहीं है? तो आपका या राइट आंसर रहेगा वह है सार्वभौमिक लक्ष्य। नियासिन की कमी से होता है तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा पेलेग्रा हो जाता है नियासिन की कमी से। आपका है सेंसरी मोटर अवस्था है तो किसने दी है? जीन प्यारिस ने चार अवस्थाएँ दी हैं। तो आपकी सेंसरी मोटर जो स्टेज है वो हमारी होती है ज़ीरो से दो साल। ठीक है, यहाँ पे पहली इसकी क्या है? सेंसरी मोटर जिसको संवेदी आपकी अवस्था बोलते हैं, संवेदिक अवस्था, सेंसरी मोटर। दूसरी अवस्था की बात करें तो वो हो जाती है पूर्व सक्रियात्मक अवस्था, जो हो जाती है हमारी दो से सात वर्ष। फिर तीसरी अवस्था होती है वो होती होती है मूर्त सक्रियात्मक अवस्था, जो सात से बारह होती है। फिर हमारी होती है मूर्त के बाद अमूर्त सक्रियात्मक अवस्था, जो बारह से पंद्रह होती है। ऐसे समझिए संवेदी यानी जब छोटा बच्चा होता है तो कोई भी चीज़ स्पर्श देखकर ही जानता है, तो उसके क्या होते हैं सेंसरी मोटर यानी सेंसरी यानी इंद्रियाँ जो है बहुत एक्टिव होती हैं, तो वो स्टेज होगी दो जीरो से दो साल। फिर आता है आपका पूर्व सक्रियात्मक अवस्था यानी पहले से प्री ऑपरेशनल स्टेज यानी पहले से तो उसने जो सीखा उसे अप्लाई करेगा तो दो से सात वर्ष में। फिर आपका हो जाता है मूर्त, यानी आपका कॉन्क्रीट, यानी इसमें क्या होता है कि जो चीज़ दिखाई देती है उसी के बारे में वो क्रिया करता है, ऑपरेशन करता है, तो सात से बारह। और उसमें अमूर्त में क्या होता है, फॉर्मल में कि जो चीज़ दिखाई नहीं दे रही उसके बारे में भी वो आपको बता सकता है, तो वो हमारा हो गया अमूर्त यानी आपका फॉर्मल ऑपरेशन। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आईएसआई चिन्ह किसके द्वारा दिया जाता है? तो जब आईएसआई की बात हो तो ये दिया जाता है आपका भारतीय मानक ब्यूरो, ठीक है। ब्यूरो ना होकर अगर संस्था हो तो भी चलेगा। अगर इसकी बात करें तो ये कार्यक्रम क्या है, प्रमाणित करने करने का कार्यक्रम भारत सरकार ने कब दिया है? तो याद रखिएगा 1952। अभी क्या था, सामुदायिक विकास कार्यक्रम की सन जो थी वो क्या थी, उन्नीस सौ बावन थी। इसी तरह इसकी भी सन क्या है, उन्नीस सौ बावन है। ये क्या करता है कि वस्तु की शुद्धता एवं निर्धारण गुणवत्ता की गारंटी प्रदान करता है, यानी वस्तु कितनी शुद्ध है इसका क्या करता है ये निर्धारित कर कर गुणवत्ता की गारंटी प्रदान करता है। मुख आपका है मुख दसन की अवस्था होती है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आ ही जाता है ये। तो ये होती है आठ से बारह माह, सॉरी ये क्या होती है आपकी आठ से आठ से अठारह माह होती है मुख दसन की अवस्था। नेक्स्ट चलते हैं, आपका है बड़ांध व्यक्ति किन रंगों में भेद नहीं कर सकता है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा इसमें लाल और हरे, इनमें वो अंतर नहीं कर पाता है। जो बड़ांध मतलब बड़ांध बड़ा मतलब वर्ण की क्या होती है इसमें अंधता होती है, इसे वर्णांधता बोलते हैं इसे, और वो क्या करता है लाल और हरे में अंतर नहीं कर पाता है। और ये क्या होती है, ये जन्मजात या किसी अन्य रोग के बाद भी उत्पन्न हो जाती है। वर्णांधता पूछा भी जाता है कि ये कैसी बीमारी है, जन्म वंशानुक्रम, तो राइट आंसर अगर वंशानुक्रम है तो वंशानुक्रम रहेगा, ठीक है। और ये क्या होता है कि किसी अन्य रोग के बाद भी उत्पन्न हो जाती है। अनुवा आपका है वंशानुक्रम के वाहक हैं, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा जीन जीन्स है। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न में से शरीर का कौन सा भाग जुकाम से संक्रमित नहीं होता? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है यहाँ पे फेफड़ा। ये क्या है, जुकाम से संक्रमित नहीं होते, जबकि सांस नली, नाक ये जुकाम से संक्रमित होते हैं। आपका मध्यमान। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, मध्यमान के लिए कौन सा सूत्र सही है? तो अगर मध्यमान की बात की जाए तो यार मीन डेविएशन, अगर इसकी बात करें तो इसके लिए कौन सा सूत्र सही है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए, मीन बराबर सिग्मा एफ एक्स बटे एन। ये फॉर्मूला इसके लिए बिल्कुल उपयुक्त रहता है, क्योंकि इसमें क्या करता है कि पदों की जितनी संख्या यानी दस पद है तो दस और टोटल ऊपर और उससे इसको डिवाइड कर देते हैं तो ये बीच की संख्या हमें बता देता है। नेक्स्ट चलते हैं, कौन सी कढ़ाई का सुमेल नहीं है? तो यहाँ पे क्या करना है, आपको जोड़े मिलाने हैं। तो अगर कसूती की बात की जाए तो ये कर्नाटक की है, हम इससे पहले के पेपर में भी इसको देख चुके हैं, ये कर्नाटक की है। अगर बात की जाए आपका कच्छ की, तो कच्छ आपका कहाँ का है? ये गुजरात का है। नहीं, सुमेलित नहीं पूछा जा रहा है इसमें, तो कच्छ गुजरात का है। मुर्री कहाँ की है आपकी? तो लखनऊ की है। और यहाँ पे कसूती कर्नाटक है। तो मोती भारत कहाँ का है आपका? तो यहाँ पे जो मोती भारत की बात की जाए तो ये आपका रहता है राजस्थान का। ठीक है, मुझे मोती भारत कहाँ की कढ़ाई है? तो वो हमारी है राजस्थान की। तो इसमें पूछा है सुमेलित नहीं है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा मोती भारत। नेक्स्ट चलते हैं, इड प्रतिनिधित्व करता है, तो आपका इड जो है, आपका इड इड आपका और ईगो, सुपर ईगो, इस तरह से तीन कॉन्सेप्ट दिए गए हैं फ्रायड के द्वारा, जो व्यक्ति के मन के ऊपर है। फ्रायड महोदय ने बताया है कि अचेतन मन में क्या होता है, इड होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, चोर कहते हैं। ठीक है, इसे हम आपके समझने के लिए क्या होता है, चोर यह होता है इड। जबकि ईगो वाला व्यक्ति क्या होता है, वो पुलिस वाला होता है, यानी पुलिस वाला यानी नियम और उसको मानेगा आपके संविधान वगैरह को। जबकि सुपर ईगो वाला क्या होता है, वो एक जज होता है, जो सही होगा वो हमेशा वो मानेगा। और जबकि आपका जो होता है इस चोर वाला, या ये क्या करता है कि केवल और केवल सुख की प्राप्ति की तरफ ही भागता है। ये फ्रायड ने तीन व्यक्ति के मन की स्थितियों को बताया है और इसने इसको ईगो को जो, जो इड को रखा है उसने किसमें रखा है, अचेतन मन में। ठीक है, चेतन, अचेतन, अवचेतन, इस तरह से उन्होंने तीन को डिफाइन किया है। अगर जन्म के समय पूछा जाए तो जन्म के समय शिशु में कौन सा आ, मन होगा या कौन सा होगा प्राइड के अनुसार, तो वो अचेतन मन ही विद्यमान रहता है, क्योंकि उसे जो चाहिए वो रोकर ही ले लेता है।
जीवन रक्षक घोल निम्न अवस्था में दिया जाता है तो आपका जो राइट आंसर है इसमें वो रहेगा आपका निर्जलीकरण में जीवन रक्षक घोल दिया जाता है, जिससे कि पानी की कमी ना हो। डोमेस्टिक सीवेज में अशुद्धता का प्रतिशत है तो आपका यहाँ पर राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका जीरो पॉइंट वन प्रतिशत। उपभोक्ता संरक्षण विधेयक कब लागू हुआ? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका छह जनवरी उन्नीस सौ आपका सतासी। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी एडिज मच्छरों द्वारा फैलती है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा चिकनगुनिया, जो एडिज मच्छरों के द्वारा फैलती है। चिकनगुनिया में क्या होता है, जहाँ जहाँ आपके जॉइंट होते हैं वहाँ दर्द होता है। आंशिक रूप से पचा भोजन कहलाता है, तो आपका जो राइट आंसर है वो कहलाएगा आपका, यहाँ पे बहुत पूछा जाता है कायम। अगर कायम को भूल जाओ तो कायम चूर्ण से याद रखना कि कायम चूर्ण क्या करता है, भोजन को पचाता है। तो आंशिक रूप से पचा भोजन क्या कहलाएगा, आपका कायम कहलाएगा। गृह प्रबंधन की प्रक्रिया में गतिविधियों का सही अनुक्रम बताइए। तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आयोजन, संगठन, क्रियान्वयन और मूल्यांकन। पहले हम प्लानिंग करते हैं, फिर ऑर्गेनाइजेशन करते हैं, फिर अप्लाई करते हैं यानी क्रियान्वयन करते हैं, फिर हम क्या करते हैं, एवेल्युएशन करते हैं। आपका है धमनियां रक्त ले जाती हैं, तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा कि धमनियां कहाँ रक्त ले जाती हैं, तो हृदय से। ये बहुत बार पूछा जा चुका है पीजीटी में, तो धमनियां कहाँ से रक्त ले जाती हैं, तो हृदय से। नेक्स्ट चलते हैं, आपका है बैक्टीरिया में फैलने वाला रोग है, तो यानी बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग है तो वो हमारा है न्यूमोनिया। राइट आंसर है इसमें आपका निमोनिया क्या है, बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग है। जब वजन सामान्य वजन से तीस प्रतिशत अधिक होता है तब उसे कहते हैं, तो जब उसको क्या कहेंगे, जब तीस प्रतिशत अधिक हो जाएगा तो वो कहा जाएगा मॉडरेट ओबेसिटी, या फिर इस तरह से रखिए इसको, आपका है मोटा ओवर से, यानी क्या होता है इसमें बॉडी फैल जाती है, मॉडरेट ओबेसिटी। नेक्स्ट चलते हैं, निम्न में से कौन आपका अल्ट्रावायलेट किरणों को सोखता है, तो अल्ट्रावायलेट किरणों को पृथ्वी तक आने से कौन रोकता है, तो वो हमारी है ओजोन लेयर। ये कहाँ पे उपस्थित रहती है, तो याद रखिएगा समताप मंडल में ये उपस्थित रहती है। नेक्स्ट चलते हैं, वायु में नाइट्रोजन, तो यहाँ पे वायु में नाइट्रोजन क्या है, ऑक्सीजन को पतला कर देता है जो अन्यथा शुद्ध रूप से बड़ा क्रियाशील होता है।
हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो यहाँ पे राइट आंसर है वो हमारा है पोटेशियम आवश्यक है। निम्नलिखित में से कौन तटस्थ रंग है? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो रहेगा काला। काला कैसा है आपका? काला रंग कैसा है? ये सबसे ज्यादा तटस्थ यानी सबसे अधिक आर्द्रता अवशोषण का गुण होता है। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे वो रहेगा क्या? सूती लेसे में। निम्न में से कौन सा विटामिन बांझपन विरोधी कहलाता है? तो जो बांझपन को कम करता है वो हमारा होता है विटामिन ई, ये बांझपन विरोधी कहलाता है। स्टेपल तंतु का उदाहरण है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है जूट स्टेपल तंतु का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन दृश्य सामग्री नहीं है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है चलचित्र। क्या है यहाँ पे? दृश्य सामग्री नहीं है। पो, पोस्टर, श्यामपट्ट, फ्लैश कार्ड ये सभी क्या है? दृश्य सामग्री है। नवजात शिशु के लिए उपयोगी वस्त्र, तो आपका जो राइट आंसर है वो है पुराने सूती कोमल होने चाहिए। आहार चिकित्सा में निम्न में से किसकी भूमिका अधिक महत्वपूर्ण है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा डाइटिशियन की अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि इन्होंने क्या कहा है? आहार, आहार चिकित्सा में। नेक्स्ट चलते हैं। विकास का क्रम है, तो इसमें से कौन विकास का क्रम, व्यक्ति का विकास का जो क्रम है वो बताना है कि विकास का क्रम है। तो यहाँ पे जो विकास का क्रम रहेगा वो क्या रहेगा? सिर, मुख, गर्दन, धड़ और पैर। इस तरह से बच्चे का विकास होता है। रंग प्रकार है, तो यहाँ पे रंग क्या है? रंग प्रकार है, तो यहाँ पे राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा आपका फर्श बिछावन। ठीक है, फर्श बिछावन, क्योंकि हो सकता है कुछ तो समझे यहाँ बिंदी होगी, बट रंग क्या है? फर्श बिछावन है। बसा अघुलनशील है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो हमारा है बसा कहाँ है? पानी में अघुलनशील है, ऊपर तैरती ही रहती है। अनौपचारिक शिक्षा है, तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा आपका अनौपचारिक शिक्षा है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर बनेगा आपका संगठित होती है, व्यवस्थित होती है, अत्यधिक संस्थानिक होती है। तो यहाँ पे अनौपचारिक शिक्षा कैसी होती है तो ये आपको बताना है। तो ये कैसी संगठित भी होती है, व्यवस्थित भी होती है, मगर इसमें संस्थानों का ज़्यादा रोल नहीं होता, कहीं पे भी दी जा सकती है। नेक्स्ट चलते हैं। गर्भवती माँ को कब्ज की शिकायत ना हो इसीलिए उसे, तो उसे क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे राइट आंसर है छिलकेदार दालें, छिलकी आपका है छिलकेदार दालें और हरी सब्जियाँ खानी चाहिए।
भारत के किस राज्य में वायु प्रदूषण का स्तर सबसे अधिक है? तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा यहाँ पे दिल्ली। ठीक है, यहाँ पे राज्य पूछा है मगर यहाँ पे बात कौन सा है, ये है हमारा केंद्र शासित प्रदेश। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स घुलनशील है, तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा रहेगा जल में। ए, एक ग्राम वसा, तो आपको पता ही है कि एक ग्राम वसा हमें क्या देती है, नौ किलो, नौ की मतलब क्या देती है, ये नौ कैलोरी ऊर्जा प्रदान करती है एक ग्राम वसा। यहीं पे होता है एक ग्राम प्रोटीन, तो वहाँ हो जाता चार, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा स्त्री प्रजनन अंगों में, अंग में नहीं आता? तो यहाँ पे जो राइट आंसर है कि कौन सा नहीं आता, तो आपका है आपका प्रोजेस्ट्रॉन, ये क्या है, स्त्री प्रजनन अंग नहीं है। निम्न में से कौन प्रबंधन का कार्य है? तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है कार्य का प्रबंधन का कार्य है, तो वो हमारा है कार्य का विभाजन। पहला मानव निर्मित रेशा है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर है आपका कि क्या कौन सा पहला मानव निर्मित रेशा है, तो पहला मानव निर्मित जो रेशा माना जाता है वो रेयॉन को माना जाता है, जबकि कहीं बुकों में आपको क्या मिलेगा, आपको नायलॉन मिलेगा। ठीक है, फर्स्ट फाइबर ऑफ मैन तो वो हमारा होता है रेयॉन। अगर फर्स्ट मतलब फाइबर ऑफ किंग पूछा जाए तो वो होता है हमारा कपास। फाइबर ऑफ क्यून पूछा जाए तो वो होती है हमारी रेशम। तो अगर पहला मानव निर्मित रेशा की बात की जाए तो वो हमारा रेयॉन होता है। और कहीं कहीं बुकों में नायलॉन मिलेगा और नायलॉन की जो ईयर है वो हमारी eighty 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 four मिलेगी। मगर जब ये एग्जाम हुआ था तब भी आपका नायलॉन को माना गया है गवर्नमेंट आंसर की में। तो आपको क्या करना है कि पहला मानव निर्मित रेशा, तो अगर नायलॉन होता है तो आप नायलॉन ही लगाएँगे। और नायलॉन के आविष्कार की बात की जाए तो कब ये बना, तो आपका 1884 में निर्मित हुआ नायलॉन रेशा। क्यों लगाएँगे, क्योंकि ये क्या हो जाएगा, 2013 का जो एग्जाम है वही उस एग्जाम का प्रूफ के तौर पर काम आएगा। ठीक है, तो नायलॉन को ही आपको लगाना होगा अगर रेयॉन ऑप्शन में है तब, और जब नायलॉन ना हो तो आपका फिर तो रेयॉन ही रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं, क्षय रोग से ग्रसित व्यक्ति का आहार कौन आहार होना चाहिए? तो जिसको टीबी है उसका आहार कैसा होना चाहिए, तो यहाँ पे है अधिक प्रोटीन तथा अधिक कैलोरी युक्त, दोनों ही चीज़ों की उसकी जैसी मतलब शरीर में डिमांड रहती है।
अधिक कैलोरी और अधिक प्रोटीन। पूछा भी जाता है कि हाई प्रोटीन और हाई कैलोरी किस रोगी को दी जाती है, तो क्षय रोग व्यक्ति को। क्षय रोग से बचाव के लिए निम्न टीका लगवाया जाता है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है बीसीजी का टीका लगवाया जाता है। टीपीटी का बच्चों को लगवाया जाता है। लेडी के अंतर्गत आते हैं, तो आपका जो राइट आंसर है वो है तौलिया, कपास और जूट। किस वनस्पतिक स्रोत से आपका है ग्लूटन प्राप्त होता है, तो ऐसा कौन सा वनस्पति स्रोत है, तो ग्लूटन, यहाँ पे एक शब्द पकड़िए, गेहूँ में क्या पाया जाता है आपका ग्लूटन, और ग्लूटन से क्या बनता है, रेशे का निर्माण होता है। कौन से रेशे का, मानव निर्मित रेशे का। एकीकृत बाल विकास योजना शुरू, यानी आपके कृत्रिम रेशे का एकीकृत बाल विकास योजना शुरू हुई थी, तो आपका जो राइट आंसर है कि कब हुई थी, तो वो 1975 में शुरू हुई थी। कोटजिन के अनुसार गृह प्रबंधन एक, तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा प्रयोगात्मक विज्ञान है। परिवार कल्याण कार्यक्रम आरंभ हुआ, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है 1977 में। जल शुद्धिकरण की रासायनिक विधियों में क्लोरीन के किस रूप को सर्वश्रेष्ठ माना गया है, तो आपका जो राइट आंसर है वो हमारा है ब्लीचिंग पाउडर को सर्वश्रेष्ठ माना गया है। पारिवारिक जीवन चक्र की अंतिम अवस्था है, तो आपका जो राइट आंसर है यहाँ पे इसने पूछा है अंतिम अवस्था, तो प्रारंभिक अवस्था, फिर विस्तृत अवस्था, फिर हो जाती है आपकी संकुचित अवस्था। तो यहाँ पे जो अवस्था रहेगी वो हमारी क्या रहेगी, संकुचित अवस्था, क्योंकि प्रारंभिक प्रारंभिक या प्रारंभिक यहाँ पे भी परिवार छोटा होता है, विस्तृत में क्या हो जाता है कि परिवार बड़ा हो जाता है, संकुचित में फिर वही दो के दो ही रह जाते हैं। चलिए, सुई का चयन निम्नलिखित में से क्या तय कराता है, तो सुई हम किसके आधार पर लेंगे, यानी किसके हिसाब से, तो कपड़े की किस्म के हिसाब से हम सुई का चयन करते हैं। सुई का चयन कपड़ों की किस्म को तय कराता है, अतः जिस प्रकार का कपड़ा होता है उसी प्रकार छोटी या फिर बड़ी सुई का प्रयोग किया जाता है। तो हमने क्या करा कि 125 यानी आपके पीजीटी के क्वेश्चन को देखे जो 2013 का था। आपको बता दें जो 2013 का विज्ञापन था बट उसका एग्जाम जो हुआ था 2015 में हुआ था। इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि उसी ईयर में फॉर्म आया और उसी ईयर में एग्जाम हो गया, यानी 2021 में टीजीटी पीजीटी आया और 2021 में ही टीजीटी पीजीटी होकर ज्वाइनिंग मिल गई। ऐसा पहली बार हुआ है। तो चलिए इस बार फिर वैकेंसी आए तो इसी बार ऐसा ही हो, इसी उम्मीद से हम तैयारी करेंगे। बट एलटी का तो आना बिल्कुल निश्चित है, क्योंकि एलटी 2018 से अभी तक नहीं आई है।
तो एलटी का आना बिल्कुल निश्चित है। मान लीजिए अगर चुनाव में फंस भी जाती है बट हो इसी साल जाएगा, एलटी का एग्ज़ाम हो भी जाएगा और ज्वाइनिंग भी इसी साल मिल जाएगी एंड तक। तो आप क्या करें कि बस एलटी को फोकस करें, क्योंकि एलटी में एक सीट लेनी ही लेनी है। इस ब्यास, इस मतलब थिंकिंग के साथ आप तैयारी करेंगे तो आपकी सीट को कोई भी ले नहीं सकता। तो अब तक के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।